दोस्ता नमस्कार 2020 का मिथुन रासी फल आप आपको बताएगे कि मिथुन रासी के जीवन में क्या उतार चड़ाव क्या बड़े बदलाव 2020 लेकर आ रहा है 2020 के पूरे 12 महीना अभी तक हमने मेस और ब्रसब का रासी फल जाना है और आगे आप सभी रासी का रासी फल 2020 का जानेंगे मिथुन रासी का रासी फल आज हम बताएगे इस वीडियो में उससे पहले आपको हम बता दें कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिएगा अब बात आगे की करते हैं कि मिथुन रासी का रासी फल क्यों हो जाता है खास क्योंकि मिथुन रासी रासी परिवर्तन करेगा इस बर्स सनी 24 जनवरी को रासी परिवर्तन करेगा 24 जनवरी 2020 को सनी अपनी मकर रासी में यानि कि स्वरासी में प्रवेश करेगा अब बात करें गुरू की तो गुरू 5 नवंबर को 5 नवंबर 2019 को रासी परिवर्तन कर रहा है और ये 2020 से पहले ही रासी परिवर्तन कर चुका होगा ये दोनों ही ग्रह अपनी स्वरासी की ओर बढ़ चले हैं तो 2020 में हर रासी के लिए बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे लेकिन 2020 में हर रासी के लिए बड़े बदलाव जानते हुए चलेंगे लेकिन अभी बात कर रहे हैं मिथुन रासी की तो मिथुन रासी का रासी फल जानते हैं क्या जनवरी से लेकर दिसंबर तक क्या बीतने वाला है, क्या होने वाला है, क्या लाव होंगे, क्या हनी, सब कुछ जानेंगे, सबसे पहले बात करते हैं, जनवरी महीने की, जनवरी के महीने में क्या लाव देखने को मिलेगा, जन्वरी के महीने में आपको ब्यापारिक लाव देखने को मिलेगा धन्मान सम्मान में ब्रद्धी होगी त्वास्त के प्रती थोड़ा सा सचेत रहें इस दिन इस महीने आपका खर्चा इत्यादी अधिक हो सकता है लेकिन उससे भी आपको ज़्यादा लाव ही होगा खर्च करने के बाद जूद आप अगर एक रुपए खर्च करेंगे तो वो भगवान आपकी महनत छोटी सी महनत से दुगना बापिस करेंगे लेकिन इस महीने जैसे कि मैंने कहा कि 24 जनवरी से रासी परवर्तन कर रहा है सनी तो सनी रासी परवर्तन जैसे ही करेगा तो आप पर लगने जा रही है धहिया धहिया क्या होती है इसके बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए धहिया साड़े सादी तो डिस्कृप्शन में लिंक है बीडियो का उस बीडियो को देखिए और आपको سमझ में आ जायागा कि धहिया क्या है वैसे तो सभी लोग परचित होंगे धहिया से धहिया वह चीज है जिस पे सनी का प्रभाव सनी की दो चीजे हैं साले साती औंधहिया और इसका मतलब यह होता है कि आप किसी प्रकार का गलत कारे करेंगे उचित नहीं होगा गर वो कारे यानि कि वो अपराधिक मामलों में आता है वो कारे तो आपको सनी देव यानि कि न्यायाधी सनी के द्वारा दंड दिया जाएगा इस दंड में आपको आपके कारे के तमान जैसा कारे होगा वैसा दंड मिलेगा इसलिए छोटे से छोटा कारे आपको यहाँ पर तारीक नहीं मिलेगी कोट के तरह तारीख नहीं मिलती है यहाँ पर ढईया और साड़े साती का मतलब यही है कि मुख्य न्यायाधीज यानि कि सनी यहाँ पर अपना फैसला तुरंत की तुरंत सुनाते जाते हैं इनके पास इतना टाइम नहीं है यह तो तुरंत और कोई इंसान नहीं है देवता है तो देवता तो तुरंत अपना निर्धावर कर लेते हैं कि कौन गलत कर रहा है कौन सही उन्हें आपके सबूतों और दलीलों की आवसकता नहीं है जब दंड दे देते हैं तो सबूत और दलीले आप लोग प्रातना फिर करने ही लग जाते और गलतियां सबसे होती हैं इसलिए सचेत रहें अब जनवरी के रासी फल तो आपके लिए ठीक होगा लेकिन साड़े धहिया जैसे ही आप पर लगेगी तो ब्रसब रासी का धहिया अटके साड़े नितुन रासी पर आ जाएगा तो इसके बाद में आप बात करते हैं फरवरी के महीने की फरवरी के महीने में आर्थिक लाव आपको अधिक देखने को नहीं मिलेगा ये लाव अगर आप देखना चाहते हैं तो किसी असाय व्यक्ती की मदद करें आर्थिक उल्नति तभी होगी अगर आप सामान ने तोर से जीवन अच्छा खासा जी रहे हैं तो संतुष्टी वरते हैं यानि कि अगर असंतुष्टी आपको क्योंकि असंतुष्टा हर वेक्षी अगर असंतुष्ट है तो वो दुखी है तो अगर आप दुख अपना जादा बढ़ाते हैं, तो निस्चिती आप असंतुष्ट हैं और निस्चित आपको यहाँ पे संतुष्ट होना पड़ेगा, अगर आप संतुष्ट नहीं होते हैं, तो फरवरी का महीना आपका दुख में वीतेगा ही, और अगर हम बात करें होने की सिकायत होगी, और आपका BP सुगर इत्यादी बढ़ने की भी संभावना है, नसों में दर्द हो सकता है, मासपेशियों में सूजन दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप अपना स्वास्त का बहुत ख्याल रखें, इस महीने आपको अगर कोई दूर कोर्ट केस चल रहा है, वह केस अगर आपके लिए नियाय उचित है, आप अच्छे ब्यक्ती है, बहुत ही आपके कारे अच्छे हैं और आप नियाय के लिए याचना कर रहे थे, तो अब आपका ये कोर्ट केस आपको बहुत ही जादा लाब दिलाने वाला होगा, और मिस्चेदि आपके पक्ष मे आपको न्याय मिलने वाला होगा ए महीना आपके लिए न्याय की मामले में उचित होगा अगर आप कोट केस अच्छी यानि की सही लड़ रहे हैं अगर जूंटा केस कई बार ऐसा होता है कि जूंटा केस लगा दिया जाता है तो अगर जूंटा केस लड़ रहे हैं तो ऐसे में आपको दंड मिलने वाला है केस आप हार भी जाएंगे और निश्चती आपको बहुत बड़ा नुपसान और भी देखने को मिलेगा कोई दूर की यात्रा भी सनी करवा सकते हैं और सनी के ऊपर यहाँ पे पूरा रासीफल डेपेंड नहीं है ये भी आपको बता दें क्योंकि ये रासीफल सभी ग्रहों पे आधारित है और ग्रहों की अगर अविदी और ग्रहों का विस्तार से बड़न करते हुए जाए तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा जो फिर हर व्यक्ति नहीं देखेगा तो आपको वही बात बताएंगे जो आपकी काम की है जो आपका रासीफल है तो फरवरी के महीने में बिद्यार्थी जीवन की अमेर बात करें तो बिद्यार्थी के लिए पढ़ाई के छित्र में बहुत ही रुची बढ़ेगी और नए नए कारियों में रुची बढ़ेगी आपका जो मानसिक बिकास है वो होगा और मानसिक बिकास के चलते आप नई चीजों को सीखने के लिए ततपर रहेंगे अब हम बात करते हैं मार्च के रासीफल की मार्च रासीफल में आपकी जिम्मेदारियां बढ़ने वाली हैं जिम्मेदारियों से आप निस्चे ती घबराएगे, इसमें आप अगर मार्च के महीने में अधिक जूंट बोलने का प्रयास करते हैं, और ज्यादा चालाकी रखते हैं, आप ज्यादा चालाकी से कार करते हैं, अपने रिश्तिदार परिवाज, भाई बन्दों से चालाकी द तनाव इस महीने बना रहने वाला है अगर आप चाहते हैं कि ऐसा ना हो तो आपको जूट बोलने से बचना चाहिए और उपाय के रूप में सनी की पूजा अगर कर सकें तो करें अथवा सिव की पूजा कर सकें तो सिव की पूजा करें सिवलिंग पर जल चड़ाएं और जिस प्रकार से आप पूजा करना चाहें कर सकते हैं सिव प्रसन तो सव प्रसन और अब बात करते हैं आपके बाहन की तो बाहन सुख आपको इस महीने देखने को मिलेगा यात्राएं आपको होगी छोटी मोटी यात्राएं होगी और अच्छे बाहन में होगी आप अगर ब्यक्ती इतने ज़्यादा स्रेष्ट नहीं है यानि कि आपके पास में खुद की गाड़ी इत्यादी नहीं भी है तो आप ऐसा देखने में आएगा कि आप अगर बाहर जाते हैं कहीं आपको वहाँ से जाना तो है ओटो में लेकिन आपको रास्ते में फिर गाड़ी मिल जाएगी और गाड़ी हो सकता है फिरी आपको ले जाए तो ऐसा भी लाव आपको देखने को मिल सकता है ये चीजे छोटी यात्रा है अच्छे बहानों में आपको देखने को मिल सकती है अब अगर हम बात करें अपरेल के महीने में क्या लाब होगा, क्या हानी तो अपरेल का महीना आपका सामानने तोर से उतार चड़ा उभरा होगा नए रिस्ते आप बनाते हैं तो उसमें एक बात का विजेश ध्यान रखें कि नए रिस्तों में करभाहट ना पाए और करभाहट न लाए क्योंकि अगर आपने किसी प्रकार का बाड़ी के दुर्पयोग किया आपके सब्ध सेली से भासा से किसी प्रकार का इस तर ऐसा निकला जिस्ते की सामने वाला खिन हो जाए, तो आपके नए रिस्ते भी बिगर सकते हैं, साधी विभाय त्यादी में अगर आपकी साधी विभाय नई नई हुई है, या होने जा रही है, रिस्ता पक्का हो चुका है, तो बहुत ही सावधानी वरतें और अपने जीवन साथी से कुछ और दिख रहे थे और साधी के बाद बनावटी हो जाते हैं, तो ये आपके लिए बहुत बिसेश हानी प्रद होगा, जीवन साथी के लिए ये महीना इतना दामपत्य जीवन के लिए स्रेश्ट नहीं होगा, अब अगर हम बात करें बिद्यार्थी जीवन की, तो बि खास मई के महीने में, अगर आप नए कारिक करते हैं, नया बैपार करते हैं, तो इसमें आपको लाब देखने को मिलेगा, छोटा मोटा प्रमोशन भी हो सकता है, नोकरी में, और पुलिस से उलजने, आपकी अगर पढ़ती हैं, तो इनसे बचें, क्योंकि पुलिस से उलज में आपकी निस्चती हानी हो जाएगी, और आप कई वार बहुत जादा रोस में आ जाते हैं, इसलिए रोस जो है क्रोध है आपका, जो बहुत जादा क्रोध किसी छोटी सी बात पे आप जादा रियक्ट कर देते हैं, वो आपके लिए इस महीने हानी प्रद होगा, अगर आप जादा रियक्ट करते हैं किसी बात पे, तो निस्चती उसकी हानी आपको देखने को मिलेगी, अगर आप साधी प्रेम विभा यानि की लब मेरेज करना चाहते हैं, तो इस महीने आपको थोड़ी साबधानी बरतनी होगी, इस महीने साधी के लिए अगर आप बोलना च इस्चे थी, उसमें ना सुनने को मिल जाएगी और प्रेम संबन्द जो आपके हैं, फिर वो आपके खराब हो जाएगे, और ये फिर बात गलत हो जाएगी और आप इससे डिप्तुरेशन के सिकार हो जाएगी, तो साधी का तूटना भी, अगर साधी आपकी तय है, चाहे वो लब मेरेज, प्रेम विवा हो या अरेंज मेरेज, तो साधी का तूटना भी इस महीने बहुत अधिक देखा जा सकता है, और अगर नोकरी पाना चाहते हैं इस महीने, तो आपको थोड़ा अपने गुरु मंत्र, यानि कि किसी गुरु से, किसी भी गुरु से आप दीक् इशा लें और उसका अगर ले रखी है, तो गुरु मंत्र का नित्य जप करें, तो इस महीने आपको नोकरी इत्यादी मिलने के बहुत अच्छे लाव देखने को मिलेंगे, अब अगर बात हम विद्यार्थी जीवन की करें, तो विद्यार्थी जीवन में भी ये महीना स्र ये भी जानते हैं, जून के महीने में आपके सपने पूरे हो सकते हैं, आपको निश्चती इस महीने लाव देखने को मिलेगा, लेकिन ये अधिक लाव नहीं होगा, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा, कि आपके जो सपने आप खयाल में बुनते रहते हैं, कि मैं ये सभिनों गी ऐसा होागा वैसा होगा तो इस में से कई सपने जो आप सपने समझते दे वो इस महीने चाकार हो सकते हैं धन्वान समान में वृद्धी होगी इस वह लोग आपके स्वास्त का ध्यान डखेंगे इस महीने हो सकता है कि छोटा सामानने सा जो खाम वो खारित्यादी हो जाए लेकिन अगर आप देखेंगे तो आप कितने भी बड़े हो लेकिन आपके जो बड़े हैं या छोटे हैं आपसे वो भी आपका ख्याल रखेंगे छोटी सी बीमारी में भी आपका ज्यादा ख्याल रखेंगे क्यों रखेंगे, क्योंकि आपका सौभाव भले ही आप बड़े हो चुके हैं, लेकिन आपका सौभाव जो है वो बच्चों की तरह है, इसलिए आपको स्रेष्ट इस महीने में ये कहें कि स्रेष्ट लाव देखने को मिलेगा, अब अगर हम बात करें जुलाई के महीने की, त आप नोकरी इत्यादी करें, वहाँ पे सेटल हो जाएं और बहुत अच्छा धन कमाएं, ये आपको बहुत अच्छा महीना बीतने बाला है आपसे, अब माता से इसने हैं बढ़ेगा, आपकी माता के जो प्यार में बहुत जादा ब्रिद्दी होगी, माता आपसे इसने हैं हो या प्राइवेट, तो उसमें आपको बहुत अच्छी जौब मिलने वाली है, अच्छी सेलरी वाली, अचानक से बिभा के योग भी बन जाएंगे, तो बिभा आपका तै हो जाए, इस महीने ऐसा भी देखा जा सकता है, पती-पतनी, अगर आप साधी हो चुकी हैं, पती प्रिद्धी होने वाली है विवादों में, धन को लेकर बहुत चिंताय रहेंगी आपको, और जिम्मेदारियों से आप थोड़े परेशान भी हो सकते हैं, अब हम बात करते हैं, अगस्त के महीने की, अगस्त के महीने में क्या है, रासी फल, मिथुन रासी का, मिथुन रास और उसे बचना होगा, दुरघटना, चोट्स पेट इत्यादी से चागोचोरी चरहते समय बीच आपद हने हैं, तोटा से چोटा कार है, जो भी आपको दिक्कर दे सकता है, यह आपको बहुत जब्यादा दे सकता है, इसमें बहुत ही आपको बचना होगा, और दूर की आत् плат दूर्ध करने के लिए स्वास्त को हाने यानी स्वास्त हानी पहुंचाने वाला होगा पिता से अचानक से चड़ाव आपको जो नए रिष्टे हैं मित्र हैं उनमें उतार चड़ाव देखने को मिलेगा थोड़ी मांसे का सांती इसलिए भी होगी क्योंकि मित्रों से अनवन रहेगी मित्र का सहयोग इस महीने नहीं मिलने वाला है अब हम बात करते हैं विद्यार्थी जीवन की तो व विद्यार्थियों का माता से आपका इसने बढ़ेगा और कोई अगर विद्यार्थी यानि कि किसी प्रकार का आरोप लगाते हैं आप या आप पर लगता है तो ये आपके लिए दोनों प्रकार से ही हानी प्रद हैं बात करते हैं सितंबर के महीने की सितंबर के महीने में क् स्वास्त बहतर होगा इस महीने आपका और मान सम्मान प्रतिष्ठा में ब्रद्धी होगी भागे में ब्रद्धी होगी भागे का सहयो भागे का साथ यानि कि किस्मत का साथ आपको निश्चित तौर से मिलेगा दिन चरिया बहतर होगी नए कार सीखने की आपकी स्रेश्ट लाम मेलेगा, कम महनत से स्रेश्ट लाव दायक होगा यह पराक्रम, और छोटे भाई बहनों से संबंध अच्छे होंगे आपके, छोटे भाई बहनों से मदूर संबंध बनेंगे, और विध्यारति परख की बाद करें, तो बिद्या दिन में रुची बढ़ेगी बिद्या के लिए त्रिष्ट देखा जा सकता है और अगर आप किसी प्रतियोगता में भाग लेते हैं इस महीने तो निश्चेती उसमें आपको सफलता देखने को मिलेगी प्रतियोगता आप जीत के बिनर बन के आएंगे और प्रे संतान उत्पत्ति प्रेम विवा के लिए अगर प्रेम विवा करना चाहते हैं तो यह लाब दयक इस्तिती है यहां आप बात तै कर लीजिए तो आपके लिए बहुत उत्तम होगा आगे चलके जब विभायत त्यादी का समय आ जाएगा तब कहेंगे तो साइद वो उत्तम नहीं होगा आपके लिए संतान उत्ति की बात करें तो संतान उत्त्ति का समय बहुत अच्छा है और आप गर्विनी हैं अगर गर्व में आपके संतान है तो आपको थोड़ा उस पर ध्यान देना चाहिए उसके आध्यात्मिक विकास के लिए और उसके संस्कृति के विकास के लिए आपको आध्यात्मिक प्रवचन इस महीने सुनना चाहिए जिससे कि बच्चे को आध्यात्मिक लाब मिल सके अब हम बात करते हैं अक्टूवर क की उक्टूवर के महीने में क्या है मिधोन रासी का रासी फल कि झिए आपके सारेरिक विकास होगा सारे इस स्वस्त रहेगा और आप वे स्वस्त रहेगा तो मानसिक बिकास भी होगा आपका साथी साथ कुटुम के धन का सही होगा आप लेंगे अगर वैपार में तो स्रिष्ट लाव होगा पिता का धन आपके लिए बहुत हितकर और लाब दैक होगा जो आपने पैत्रिक धन आपका बचा के रखा है वो पिता का अगर आप बचा के रखे हैं तो बहुत लाब होगा और जो अगर लाब अभी नहीं लेना चाहते हैं तो वो पिता का धन नश्ट ना करें पिता का धन पैत्रिक धन आपका बहुत काम आने वाला है आगे समय चलके तो अब अगर हम बात करें पराक्रम की तो पराक्रम बहुत ह स्रेश्ट मेहनत आपको सफलता दिलाने वाला होगा और माद सम्मान में बृद्धी और आपके माता का बहुती प्रेम भावा आपके बढ़े माता-पिता का शनेन मिलना इस महीने आपको बहुती देखा जा सकता है और विद्यारती वर्ग की वाद करें तो विद्या अध्यन में रुची बढ़ेगी हो सकता है कि आपके पुत्र संतान के साथ में पुत्री के साथ में तम्मंद थोड़े बिच्छे दात्मक हो थोड़ा उतार चरहाव और बहुती ज़्यादा बीच में कले कि स्तिदी आपके संतान के साथ हो जाए वो आप पर निर्वर करता है कि आपको कुछ उपाय जो में आप हमसे फॉन करके पूछ सकते हैं उपाय बताने का कोई चार्ज नहीं लिया जाता है लेकिन कुंडली देखने का जरूर है तो इस बिसे में आप फॉन पर डिसकस कर सकते हैं पती पतनी में कले इत्यादी हो सकता है एक्टूबर के महीने में अचानक से कोई बहुत पुराना मित्र मिलने आ सकता है उसके मिलने से आपको बहुत ही खुसी होगी और जिम्मेदारियों से आप बहुत जादा परिसान इस महीने नहीं रहेंगे जिम्मेदारियों को बहुत डटकन निवाएंगे अब अगर हम बात करें नवंबर के महीने की तो नवंबर के महीने में किस्मत का साथ आपको बखुवी मिलने वाला है बहतर लाव किस्मत दिलाएगा आध्यात में रुची बढ़ेगी इस महीने आपकी और नवंबर के महीने में थोड़ा व्याय अधिक होगा लेकिन व्याय धर्म के प्रती होगा अच्छे सतकर्मों क के प्रती होगा दान इत्यादी के प्रती होगा दान इत्यादी देते हैं तो स्रेश्ट लाव आपको उस दान का देखने को मिरेगा सामाने रूप से ये दान आपकी मानसिक असान्ती को कम करेगा छोटे मोटे रोग इत्यादी जुखाम बुखार खांसी इत्यादी होने के सह योग भी बन रहे हैं, कोई कलंक त्यादी से बचना होगा आपको किसी प्रकार का आरोप प्रत्यारोप कोई ना लगाए, आपको कोई पीठ पीछे बुराई न करें, पीठ पीचे बुराई तो करते रहते हैं लोग, लेकिन बुराई को आप सफाई करते जाएं तो बहतर अपना पक्ष जो है वो साब सुत्रा रखें बिलकुल इस पश्ट वक्ता बने इस महीने तो स्रेष्ट लाव होगा अगर बहली फुसली बात है करेंगे आप तो इसमें लाव देखने को नहीं मिलेगा आपको अगर हम बात करें दिसंबर के महीने की तो दिसंबर के महीना आपके लिए बहुत स्रेष्ट होगा आपको किसी प्रकार के कारे की आपकी सरहाना की जाए किसी मंत्री या नेता के सयोग ऐसे बने कि मंत्री और नेता से आपको मेडल अवर्ड दिया जाए सम्माने 83 दी जाए सम मान पाएं इस महीने के लिए आपको यही कहेंगे कि सामान इस्तिती से अच्छी इस्तिती आपके लिए दिख रही है वह स्रेश्ट लाव आपको इस महीने देखने को मिलेगा आगे आपको हम और रासियों का हाल बताएंगे और अभी आपको एक बात और बता दें कि हम इस च या किसी रासी परमरतन को लेके हम बात करें तो उस पर रासी फल बनाते हैं और आपको बताते हैं आपका हाल इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और एक बात और विसेश बता दें कि अगर आप हमारे रासी फल को सेयर करते हैं तो इसका भी आपको और आपके जो सेयर करने वाले लोग हैं उन्हें लाब देखने को मिलेगा क्योंकि रासी फल की महत्ता वही जान रहा होगा जो इस रासी फल को समय बीथ जाने के बाद में देख रहा होगा 2020 के कुछ महीं ये बीज जाने पर ये रासी फल अगर देख रहे हैं तो आप जानते होंगे कि मेरा रासी फल कितरा सटीक और जो लोग मितुन रासी के हैं वो पुष्टता है इस बात की पुष्टी करें कुमेंट बॉक्स में बिलकुल आप अपनी बात इस पश्ट रूप से रख सकते हैं मैं मालता हूँ कि 90-95% मेरा रासी फल से निस्चे दी सटीकता और सरलता इस बात का आपका प्रमाण चाहिए हमें कमेंट बॉक्स में क्योंकि अभी तक हमें यही अपना रासी फल जो पूरी तरह से निसंदे मुझे अच्छा लगता है इसलिए रासी फल आपको अगर अच्छा लगता है और आपको सटीकता दिखती है रासी फल में तो कमेंट बॉक्स में जिरूर बताईएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो को लाइक कीजेगा बहुत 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 धन्यवार नबस्कार जैसी किष्णा जैसी रादे